नमस्ते बच्चों, आज हम पूर्ण विराम चिन्ह की पहचान करना और लिखना सीखेंगे, वो भी खेल-खेल में। क्या आप तैयार हैं? गैफी आज पूर्ण विराम चिन्ह से जुड़े कुछ वाक्यों को हल कर रही थी कि तभी उसने अपने दोस्त अप्पू को आते हुए देखा।
अरे अप्पू, तुम इतना थके हुए क्यों हो?
आज मैं बहुत दूर से तुम्हारे साथ खेलने आया हूँ। क्या तुम मेरे साथ खेलना चाहोगी?
हाँ जरूर, पर उससे पहले मुझे इन पूर्ण विराम वाले वाक्यों को पूरा करना है।
चलो, मैं भी तुम्हारी मदद करता हूँ। क्या तुम मुझे सिखाओगी कि पूर्ण विराम क्या होता है और हम इसे वाक्यों में कब लगाते हैं?
हाँ अप्पू, ये बहुत आसान है। पूर्ण विराम का मतलब है पूरी तरह रुकना। मान लो तुम अपने घर से आए और यहाँ आकर तुम्हारी यात्रा पूरी हो गई। यही है पूर्ण विराम।
मैं कुछ समझा नहीं गैफी।
जब किसी वाक्य में बात पूरी हो जाती है तो उसके अंत में पूर्ण विराम चिन्ह लगाते हैं। ये पूर्ण विराम का चिन्ह है, बिल्कुल तुम्हारी सूंड की तरह।
क्या सचमुच?
हाँ, लेकिन ये इतना लंबा नहीं होता, बहुत छोटा होता है। इसे हम खड़ी रेखा भी कहते हैं। जैसे, मैं आज बाजार गई थी। इस वाक्य में बात पूरी हो गई है, इसलिए वाक्य के अंत में पूर्ण विराम चिन्ह लगाया है। अब तुम मुझे बताओ, इस वाक्य में पूर्ण विराम का प्रयोग कहाँ करेंगे? शेर जंगल का राजा है।
बच्चों, क्या आप इस वाक्य में पूर्ण विराम चिन्ह लगाने में अप्पू की मदद करेंगे? बिल्कुल सही, वाक्य के अंत में। इस वाक्य में जो बात कही गई है वो पूरी हो गई है, इसीलिए पूर्ण विराम चिन्ह का प्रयोग हम वाक्य के अंत में करेंगे।
क्या तुम इस वाक्य में भी पूर्ण विराम चिन्ह लगाने में मेरी मदद करोगे? मैं घर जा रहा हूँ।
हाँ गैफी, बिल्कुल। इस वाक्य में भी हम पूर्ण विराम वाक्य के अंत में लगाएंगे।
ये हमने कर दिखाया।
चलो अब कोई खेल खेलते हैं।
बच्चों, अब आपकी बारी है स्क्रीन पर दिए गए वाक्यों को पढ़कर उनमें पूर्ण विराम को पहचान कर अपनी कॉपी में लिखने की। आप अपना उत्तर अपने दोस्तों और परिवार के साथ साझा करें। इस वीडियो में हमने पूर्ण विराम चिन्ह की पहचान करना और लिखना सीखा।